Hi guys, welcome to Study Couch. तो आज हम बात करेंगे indian history, ancient, medieval या मॉडर्न हिस्ट्री, इन सब के कंबाइंड कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि S S C C G L के प्रीवियस एग्जाम्स जो हुए हैं उन सब में कई बार रिपीटेडली पूछे गए हैं, ठीक है। और जो आने वाला एग्ज़ाम है S S C C G L का, उसके लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, ठीक है। और अगर आप लोगों को क्विक रिवीजन के लिए इसका पी डी एफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, आप लोग वहां से जाके पी डी एफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। So let's start. So first question है कि लॉर्ड जो गौतम बुद्ध थे, जो कि सिक्स और सेवन सेंचुरी में थे, ठीक है, उस टाइम पे टोटल कितने महाजनपद पावर एग्जिस्ट करते थे? सो, उस टाइम पे टोटल सोलह महाजनपद थे, ठीक है, जैसे कि जिनके नाम है आ, काशी, कोसाला, अंगा, मगध, वज्जी, मल्ला, छेदी, वत्स, कुरु, पंचाला, मछाछा, सूरसेना, असाका, अवंती, गंधार एंड काम्बोज। ओके। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो प्रोजेक्ट टाइगर जो है, टाइगर प्रोजेक्ट जिसको बोलते हैं, ठीक है, वो कब लॉन्च किया गया? तो वो लॉन्च किया गया था उन्नीस सौ तिहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी थ्री में। फर्स्ट अप्रैल नाइनटीन सेवेंटी थ्री को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा एक एक्ट के तहत प्रोजेक्ट टाइगर को इनिशिएट किया गया था और ये अभी भी चल रहा है, ठीक है। और इसके लिए एक टाइगर प्रोटेक्शन फोर्स भी सेटअप की गई है, जो कि जैसे टाइगर्स की जो पोचिंग वगैरह होती है उन सबको कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लिच्छवी से चंद्रगुप्त प्रथम जो थे उनको डॉरी में कौन सा स्टेट मिला था? तो उनको मिला था पाटलिपुत्र, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन, ये चालुक्य डायनेस्टी जो थी या फिर चालुक्य वंश, उसके संस्थापक कौन थे? सो, उसके संस्थापक थे पुलकासेन फर्स्ट या पुलकासेन प्रथम, ठीक है, जिन्होंने ही पाँच सौ तैंतालीस बीसी में इसको स्टार्ट किया था। और इन्होंने वटापी जो थी, जिसको कि अभी बादामी बोलते हैं, जो बालाकोट डिस्ट्रिक्ट में कर्नाटक के, वहाँ पे उसको कैपिटल बनाया था, ठीक है। और इनको चालुक्याज ऑफ बादामी, ठीक है, बादामी के चालुक्य के नाम से भी जाना जाता है पुलकासेन प्रथम को। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वो कौन सा फर्स्ट मुस्लिम रूलर था जिन्होंने अप्रोक्सीमेटली होल इंडिया जो है उसको अपने एम्पायर में कवर कर लिया था, ठीक है, वो थे अलाउद्दीन खिलजी। उन्होंने काफ़ी सारी लड़ाइयाँ लड़ी, जैसे कि गुजरात की, रणथंभौर, चित्तौड़, मालवा या फिर दक्कन की।
और टोटल उन्होंने ट्वेंटी इयर्स तक शासन किया था, ठीक है। वो तेरह सौ सोलह ए डी में उनकी मौत हो गई थी और उसके साथ साथ ही खिलजी डायनेस्टी की भी एंड हो गया था, ठीक है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो बाघ केव पेंटिंग्स जो हैं वो कहाँ पे पाई जाती हैं? सो वो है मध्य प्रदेश में, ठीक है। मध्य प्रदेश का जो धार डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे बाघ केव पेंटिंग्स पाई जाती हैं, ठीक है। वो बेसिक जो रॉक कट आर्किटेक्चर जो होती है, किसी भी रॉक को काट के फिर आर्किटेक्चर जो बनाया जाता है उसके लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है। और ये बुद्धिज़्म से इंस्पायर्ड है बाघ केव पेंटिंग्स जो हैं, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है जो बादामी के चालुक्य जो थे, ठीक है, उन्होंने कौन से थे जिन्होंने अपनी कैपिटल चेंज करके बादामी बना ली थी, ठीक है। कहाँ से चेंज की थी इन लोगों ने? सो इन्होंने आहियोल जो था वो बादामी चालुक्यों की फर्स्ट कैपिटल थी, उसको चेंज करके उन लोगों ने बादामी बनाया था, ठीक है, जो कि आईहोल के पास में ही है, पैंतीस किलोमीटर दूर है वहाँ से, ठीक है। और ये जो आईहोल है ये अभी एक इम्पोर्टेंट आर्कियोलॉजिकल साइट है जिसको कि यूनेस्को के द्वारा भी रिकॉग्नाइज किया गया है एज वर्ल्ड हेरिटेज साइट, ठीक है। और ये माला प्रभा रिवर वैली जो कि बगलकोट डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है, कर्नाटक के, वहाँ पे सिचुएटेड है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वो फर्स्ट मुस्लिम डायनेस्टी कौन सी थी जिसने इंडिया को रूल किया था? फर्स्ट थी स्लेव डायनेस्टी, ठीक है, जिन्होंने बारह सौ छह से बारह सौ नब्बे तक शासन किया था, ठीक है। और ये फर्स्ट मुस्लिम डायनेस्टी थी जिन्होंने इंडिया पे रूल किया था, ओके। और इनके अलावा जो जो थे जैसे मोहम्मद बिन कासिम, मोहम्मद कासिम, मोहम्मद गोरी, ये लोग भी, इन लोगों ने भी इन्वेड किया था, ठीक है। बट इनसे बाद में आई थी स्लेव डायनेस्टी, बट ये रूलर बनी थी, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो मिहिर भोज जो थे वो किस जगह के शासक थे या रूलर थे? तो वो थे प्रतिहार के, ठीक है। तो गुर्जरा प्रतिहार डायनेस्टी के रूलर थे ये, ठीक है। और इनके जो फा, फादर थे, ठीक है, रामभद्र, उनके बाद इनको बनाया गया था, ठीक है, वहाँ का राजा मिहिर भोज को।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस पीरियड के बीच में, किस पीरियड को इंडियन हिस्ट्री के किस पीरियड को दिल्ली सल्तनत पीरियड के नाम से जाना जाता है। सो, वो बारह सौ छह से पंद्रह सौ छब्बीस के बीच का जो पीरियड है उसको दिल्ली सल्तनत पीरियड के नाम से जाना जाता है। उस टाइम पे कौन कौन थे रूलर्स, ठीक है। सबसे पहले आई थी स्लेव डायनेस्टी, ठीक है, बारह सौ छह से बारह सौ नब्बे तक, ठीक है। उसके बाद आई थी खिलजी डायनेस्टी जो बारह सौ नब्बे से तेरह सौ बीस तक जिसने शासन किया था। उसके बाद आई थी तुगलक डायनेस्टी जिसने तेरह सौ इक्कीस से चौदह सौ तेरह तक रूल किया था। उसके बाद सैयद डायनेस्टी या फिर सै है ना सैयद वंश भी बोल सकते हैं, ठीक है, जो कि चौदह सौ चौदह से चौदह सौ पचास तक जिन लोगों ने रूल किया था, ठीक है। उसके बाद में और लास्ट में आई थी लोधी डायनेस्टी जिन्होंने चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस तक रूल किया था। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है जो वादियार डायनेस्टी जो है वो किस प्लेस पे रूल किया था उन लोगों ने, तो वो किया था मैसूर में, ठीक है। वादियार डायनेस्टी जो कि एक इंडियन हिंदू डायनेस्टी थी, उन लोगों ने मैसूर पर रूल किया था तेरह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ सैंतालीस तक। ओके, और जो कि तेरह सौ निन्यानवे थर्टीन हंड्रेड नाइन्टी नाइन में यदुराया वोदियार के द्वारा इसको इस्टेब्लिश किया गया था, और जो कि मैसूर के जो विजयनगरा एम्पायर है वहाँ पे चौदह सौ तेरह तक इन्होंने रूल किया था, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक हज़ार छब्बीस ए डी में जो सोमनाथ का जो टेम्पल है उसको किसने अटैक किया और लूट लिया था, तो वो किया गया था मोहम्मद गजनी के द्वारा, ठीक है, जो कि अफगान के रूलर थे, मोहम्मद महमूद ऑफ गजनी के नाम से भी जिनको जाना जाता था, ठीक है। और जो ये टेम्पल था सोमनाथ टेम्पल, ये डेडिकेटेड था भगवान शिवा के लिए, ओके, जिसको कि परामारा किंग जो थे, परामारा किंग भोजा, मालवा के जो किंग थे उनके द्वारा, और सोलंकी किंग जो थे भीमदेव प्रथम, उनके द्वारा एक हज़ार छब्बीस से एक हज़ार बयालीस के बीच में बनाया गया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अठारह सौ छिहत्तर में इंडियन नेशनल एसोसिएशन किसके द्वारा इस्टेब्लिश की गई? सो, ये जो आनंद मोहन बोस हैं इनके द्वारा कलकत्ता में अठारह सौ छिहत्तर में इंडियन नेशनल एसोसिएशन इस्टेब्लिश किया गया था, ठीक है। और ये एक फर्स्ट नेशनलिस्ट ऑर्गेनाइजेशन थी जो कि ब्रिटिश इंडिया में बनाई गई थी आनंद मोहन बोस और सुरेंद्रनाथ बनर्जी के द्वारा, ठीक है, अठारह सौ छिहत्तर में। और इसको इनिशियली भारत सभा के नाम से जानते थे, ठीक है। और इसकी फर्स्ट एनुअल कॉन्फ्रेंस जो हुई थी वो कलकत्ता में हुई थी, ठीक है। बाद में अठारह सौ पचासी में जब I N C बना, इंडियन नेशनल कांग्रेस, तब उसको इसमें ही मर्ज कर दिया गया था, ठीक है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो भक्ति मूवमेंट थी, ठीक है, जो कि लॉर्ड राम या भगवान राम पे केंद्रित थी, ठीक है, उसके लीडर कौन थे? उसके लीडर थे रामानंदा, ठीक है, ये भक्ति मूवमेंट के लीडर थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब नेशनल जब नेशनल इमरजेंसी लगाई गई थी नाइनटीन सेवेंटी फाइव से नाइनटीन सेवेंटी सेवन के बीच में, उस टाइम इंडिया के प्राइम मिनिस्टर कौन थे? तो उस टाइम प्राइम मिनिस्टर थी इंदिरा गांधी, ठीक है। और ये जो इमरजेंसी है ये नाइनटीन मंथ उन्नीस महीनों के लिए लगाई गई थी और उस टाइम पे प्रेसिडेंट थे फराकुद्दीन अली अहमद, फराकुद्दीन अली अहमद, ठीक है। और नेशनल इमरजेंसी किस आर्टिकल के तहत लगाई गई थी? वो लगाई गई थी आर्टिकल तीन सौ बावन, तीन सौ बावन के तहत, ओके, इंटरनल डिस्टर्बेंस के लिए, ठीक है। इस टाइप से ही पूछे थे कई बार क्वेश्चन, जैसे कि फर्स्ट टाइम पे पूछा था नाइनटीन सेवेंटी ये प्राइम मिनिस्टर कौन थी, सेकंड टाइम पे पूछा था प्रेसिडेंट कौन थे, और फिर आर्टिकल ये पॉलिटी से रिलेटेड हो गया, आर्टिकल के बारे में पूछ लिया और रीजन पूछ लिया किस रीजन के लिए लगाई गई थी नेशनल इमरजेंसी, जैसे इंटरनल डिस्टर्बेंस के लिए लगाई गई थी, ठीक है। तो इसी पे चार पांच क्वेश्चंस थे। इसी टाइप के जो बाकी क्वेश्चंस हैं उन सब पे भी ऐसे ही कई बार थोड़ा बहुत घुमा फिरा के पूछे गए हैं, ठीक है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो रेड फोर्ट है और जामा मस्जिद जो दिल्ली में है वो किसके काल के आर्किटेक्चर हैं, ठीक है, किसके टाल काल में बनाए गए हैं, किसके पीरियड में बनाए गए? वो बनाए गए शाहजहां के पीरियड में, ओके। और इसके अलावा जो जामा मस्जिद जो है, ताजमहल है, वो सब भी शाहजहां के द्वारा ही बनाए गए हैं। और शाहजहां ने उनकी जो खुद की कैपिटल थी, ठीक है, उसको दिल्ली शिफ्ट कर दिया था। एंड उसके बाद ये शाहजहांबाद जो कि यहीं पे पास में है उसको डेवलप किया गया था, ठीक है, शाहजहां के द्वारा ही। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो विक्टोरिया मेमोरियल जो कि लॉर्ड कर्जन के द्वारा कंसीव किया गया था, ठीक है, वो कहाँ पे है? तो वो है कोलकाता में, ठीक है। विक्टोरिया मेमोरियल जो है ब्रिटिश आर्किटेक्चर का, वो कोलकाता में सिचुएटेड है, जिसको कि उन्नीस सौ छह से उन्नीस सौ इक्कीस के बीच में बनाया गया था क्वीन विक्टोरिया की मेमोरी में, ओके। और इसको प्रपोज किया गया था लॉर्ड कर्जन के द्वारा उन्नीस सौ छह में, ठीक है।
और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो सिख के टेन गुरु थे उनमें से फिफ्थ कौन थे? उनमें से फिफ्थ थे गुरु अर्जन देव, ठीक है, जिन्हों जिन्होंने जो गुरु ग्रंथ साहिब जो है इसका कंपाइलेशन किया था, ठीक है। और दरबार साहिब जो अमृतसर में है उसको भी इनके द्वारा ही कंप्लीट किया गया था। और उस टाइम पे जो मुगल एम्परर थे जहांगीर, उनके द्वारा इनको अरेस्ट कर लिया गया था, ठीक है, गुरु अर्जन देव को। और उनसे पूछ बोला गया था कि ये इस्लाम में कन्वर्ट कर ले इनका रिलीजन, और उसके बाद इनको एक्सिक्यूट किया गया था सोलह सौ छह में, जब इन्होंने रिफ्यूज किया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो कुतुब मीनार जो है वो किस सूफी संत के नाम पे रखा गया है? तो वो रखा गया है ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, इनके नाम पे, ठीक है। और जफर महल जो है, ठीक है, वहाँ पे भी इनकी दरगाह है, ठीक है, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो वर्ल्ड का जो फेमस हरमिंदर साहिब है, ठीक है, जिसको कि गोल्डन टेम्पल के नाम से भी जाना जाता है, जो अमृतसर में है, उसको किसके द्वारा बनाया गया? तो इसको बनाया गया था गुरु अर्जन देव के बारे के द्वारा, ठीक है। इसके बारे में पहले बताना भूल गया मैं। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी ने नेटल इंडियन कांग्रेस कब बनाई? तो उन्होंने बनाई थी अठारह सौ चौरानवे में नेटल इंडियन कांग्रेस, जो कि जो इंडियन ट्रेडर्स जो थे, ठीक है, उनका जो डिस्क्रिमिनेशन होता था उसके अगेंस्ट में फाइट करने के लिए इसको अठारह सौ चौरानवे में महात्मा गांधी के द्वारा बनाया गया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो एच एस आर ए है, ठीक है, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन, वो कब फॉर्म की गई? तो वो बनाई गई थी उन्नीस सौ अट्ठाईस में, ब्रिटिश एम्पायर को ओवरथ्रो करने के लिए, ब्रिटिश राज जो इंडिया में था उसको ओवरथ्रो करने के लिए एच एस आर ए का गठन किया गया था, ठीक है। और इसको बनाया गया था चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह, सुखदेव, इनके द्वारा उन्नीस सौ अट्ठाईस में फिरोज शाह कोटला में, जो कि न्यू दिल्ली में है, वहाँ पे इसको बनाया गया था। और नेक्स्ट क्वेश्चन है जो खिलाफत मूवमेंट जो उन्नीस सौ बीस में चला था, ठीक है, वो किसके इनजस्टिस के लिए ऑर्गेनाइज किया गया था? तो वो किया गया था टर्की के, जो टर्की के <clears throat> आ, मतलब जो खलीफा थे, ठीक है, उनके उनके लिए जो इनजस्टिस किया गया था ब्रिटिश के द्वारा, उसके अगेंस्ट में ये खिलाफत मूवमेंट स्टार्ट की गई थी अली ब्रदर्स के द्वारा, ठीक है, शौकत अली एंड मोहम्मद अली।
ठीक है, और इसको लीड किया था इस मूवमेंट को अबुल कलाम आज़ाद ने। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बांग्लादेश का जो लिबरेशन वार जो हुआ था उस टाइम पे इंडियन आर्मी का चीफ कौन थे? उस टाइम पे इंडियन आर्मी के चीफ थे सैम मानेकशॉ। ठीक है, बांग्लादेश का जो लिबरेशन वार हुआ था नाइनटीन सेवेंटी वन में, जो कि मार्च से लेकर दिसंबर तक चला था, उस टाइम पे इंडियन आर्मी के चीफ थे सैम मानेकशॉ। और उसी टाइम पे उसी ईयर में सेवेंटी वन में ही इंडो पाक वार भी हुआ था, जिसमें कि लास्ट में पाकिस्तान आर्मी ने सरेंडर कर दिया था। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो मित्र मेला जो है एक रिवोल्यूशनरी ऑर्गेनाइजेशन जो थी वीर सावरकर के द्वारा इसको बनाया गया था, तो कब बनाया गया था? इसको बनाया गया था नाइनटीन हंड्रेड में, उन्नीस सौ में मित्र मेला को वीर सावरकर के द्वारा बनाया गया था। और बाद में इसका नाम अभिनव भारत समिति कर दिया गया उन्नीस सौ चार पाँच में। ठीक है, ये एक सीक्रेट ऑर्गेनाइजेशन थी जो कि यंग रिवोल्यूशनरी जो थे, ठीक है, उनको सपोर्ट करने के लिए इंडिया की जो फ्रीडम स्ट्रगल थी उसमें। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो अलीगढ़ मूवमेंट थी वो किसके द्वारा स्टार्ट की गई? तो वो की गई थी सैयद अहमद खान के द्वारा। ठीक है, जो कि एक मुस्लिम अवेकनिंग मूवमेंट थी नाइनटीन सेंचुरी में जिसको स्टार्ट किया गया था। और जो सैयद अहमद खान जो थे उन्होंने Mohammedan Anglo Oriental Collegiate School भी इस्टेब्लिश किया था एटीन सेवेंटी फाइव में, जिसको कि बाद में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के नाम से जाना गया। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो लोकल फार्मर्स थे बरडोली के, जो कि गुजरात में है, उन लोगों ने एक मूवमेंट स्टार्ट किया था ब्रिटिश के अगेंस्ट में नाइनटीन ट्वेंटी एट में। वो किसके द्वारा लीड की गई? तो वो लीड किया गया था वल्लभ भाई पटेल के द्वारा। ठीक है, जिसको कि बरडोली सत्याग्रह के नाम से भी जानते हैं। ये एक इंडिपेंडेंट स्ट्रगल थी, ठीक है, लोकल फार्मर्स की, ठीक है, जिसमें कि लैंड रिवेन्यू जो था उसको इंक्रीज कर दिया गया था, ठीक है, थर्टी परसेंट, जिस वजह से आ, सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा ये लोकल फार्मर्स के लिए ये मूवमेंट स्टार्ट किया गया था। और वहीं पे जो वल्लभ भाई पटेल थे उनको सरदार का टाइटल मिला था, ठीक है, बरडोली सत्याग्रह में।
और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट के नाम से किनको जाना जाता है? तो वो है बाल गंगाधर तिलक को फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट के नाम से जाना जाता है, क्योंकि ये फर्स्ट इंसान थे जिन्होंने कंप्लीट इंडिपेंडेंस या कंप्लीट स्वराज्य की डिमांड की थी। और इनको जो ये टाइटल है, ठीक है, फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट, ये दिया गया था वैलेंटाइन चिरोल के द्वारा। और इनको लोकमान्य के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। इनका फेमस जो कोट था वो था Swaraj is my birth right and I shall have it. Next question है जो गदर पार्टी किसके द्वारा फाउंड की गई? तो वो की गई थी सोहन सिंह सोहन सिंह भकना के द्वारा, ठीक है। फाउंडिंग प्रेसिडेंट थे ये गदर पार्टी के, और इनके द्वारा जो को फाउंडर थे इनके साथ में ही वो थे लाला हरदयाल, इसी पार्टी गदर पार्टी के, जो कि नाइनटीन टेन में स्टेब्लिश की गई थी, उन्नीस सौ दस में इसको स्टेब्लिश किया गया था, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गोल गुंबज कहाँ पे लोकेटेड है? तो गोल गुंबज है कर्नाटक में, जो कि किंग जो थे वहाँ के मोहम्मद आदिल शाह, उनके लिए बनाया गया था। जो कि आदिल शाह डायनेस्टी, जो बीजापुर की जो डायनेस्टी है, बीजापुर कर्नाटक में है, ठीक है, वहाँ की जो डायनेस्टी थी आदिल शाह डायनेस्टी, उसके सेवन्थ रूलर थे मोहम्मद आदिल शाह, ठीक है। और ये जो गोल गुंबज जो है इसको डिजाइन किया गया था रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट के दादुल के याकुत के द्वारा, ओके। और इसको, ये जो गोल गुंबज जो है, ठीक है, इसको उन्होंने खुद के बरियल के लिए, ठीक है, मोहम्मद आदिल शाह ने कंस्ट्रक्ट करवाया था, ठीक है। और यहीं के जो पास में जो बेलगांव है, ठीक है, ये जो बीजापुर जो है कर्नाटक में, इसके पास में ही बेलगांव है, जहाँ पे गांधी जी ने कांग्रेस सेशन प्रेसिडाइज किया था, ठीक है। सो यही थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस indian history के, ठीक है, जिसमें कि मेडिएवल, एंशिएंट और मॉडर्न हिस्ट्री के जो रिपीटेडली पूछे गए थे, ठीक है। सो, आज के लिए बस इतना ही। Hope you guys find it useful, and if you find it useful then do like, share and subscribe to Study Couch. Thanks for watching and have a good day.